नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है विंसर ईयर बुक सीरीज। इस सीरीज का आज हम 16वां पार्ट यहाँ पे कवर करेंगे। आज के वीडियो में हम उत्तराखंड के जो प्रमुख औद्योगिक इकाइयां हैं, इसके अलावा उत्तराखंड के अंदर जो प्रमुख अकेडमी है, जो प्रमुख आपके संस्थान हैं और जो आपके शिक्षण संस्थान हैं, इनको लेकर बात करेंगे। क्योंकि लगातार यहां से आपके क्वेश्चन बनते हैं, जो आपकी प्रमुख इकाइयां हो गई, चाहे शिक्षण संस्थान हो गए। हाल ही में जो Ukpsc ने पेपर करवाया था उसमें आपसे ग्रामीण विकास समिति के बारे में प्रश्न पूछा गया था। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं इस टॉपिक को लेकर के। तो आज के वीडियो में हम इन सभी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। उम्मीद करता हूं आपने इस सीरीज के प्रीवियस पार्ट्स को देख लिया होगा। अगर आपने उनको नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। इसके साथ ही एक और चीज, आज की वीडियो में ही आगे मैं आपको हिंदी की सीरीज से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है आपके लिए, तो हिंदी की सीरीज को लेकर भी लगातार कमेंट्स आ रहे थे, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी आगे यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो उसके बारे में आगे बात करेंगे। अभी हमारी इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रमुख औद्योगिक इकाइयों के बारे में, और जहां पर वर्ष इंपॉर्टेंट है, जहां पर वर्ष पेपर में पूछा जाता है, उनको भी कवर करते हुए चलेंगे विथ एक्स्ट्रा फैक्ट। सबसे पहले बात करेंगे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जिसे BEL बोलते हैं, ये आपके कोटद्वार में है, और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड जिसे BHEL बोलते हैं, ये आपके रानीपुर हरिद्वार में स्थित है। दोनों याद रखेंगे, दोनों एक जैसे नाम हैं। नेक्स्ट है हिंदुस्तान मशीन टूल्स कहां स्थित है। जो हिंदुस्तान मशीन टूल्स है, ये बहुत बार पेपर में पूछा गया है कि राज्य में HMT कारखाना कहां पर है, तो ये आपके नैनीताल के भीमताल में स्थित है। डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन लेबोरेटरी जिसे डील नाम से जाना जाता है, इसी का पूरा नाम है ये, और ये आपके देहरादून के रायपुर में स्थित है। ये भी बहुत बार पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट है ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स। ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स ये आपके देहरादून में है, और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री अगर पूछी जाएगी तो ये भी आपके देहरादून में है, ठीक है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक उद्योग कहां स्थित है, तो राज्य के अंदर इलेक्ट्रॉनिक उद्योग आपके लैंसडाउन में है, और इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीफोन फैक्ट्री ये आपके भीमताल में स्थित है, ठीक है। दोनों याद रखेंगे, पूछा जाता है। और एक और चीज, जो ये हमारी विंसर ईयरबुक की सीरीज है, इसमें आज हम 16वां पार्ट देख रहे हैं। एक फ्रेंड ने कल पूछा था कि इसके कितने पार्ट्स और आएंगे। देखिए, मैं आपको पूरी जो किताब है इसके नोट्स कवर यहाँ पे करवाता हूँ, बिल्कुल सिंपल भाषा में, पेज दर पेज, हर पेज से जितने क्वेश्चन बन सकते हैं या क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, उनके शॉर्ट नोट्स मैं आपके लिए लेकर आता हूँ।
इस पूरी बुक में लगभग 500 के करीब पेजेस हैं। हम यहां पर 220 पेज के करीब कवर कर चुके हैं। तो आप इससे अंदाजा लगा चुके हैं कि आधी किताब हम खत्म कर चुके हैं। इसमें हमने करंट अफेयर के क्वेश्चन को भी देखा, हमने Uttarakhand gk को भी देखा, उत्तराखंड के बेसिक जीके को भी देखा और जो लेटेस्ट जीके है उसको भी हमने यहां पर कवर किया। आपको यहां से भी काफी ज्यादा मदद मिलेगी। चलिए नेक्स्ट है Indian drugs and pharmaceutical limited कहां है? तो इंडियन ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स ये आपके ऋषिकेश में है। हिंदुस्तान एंटीबायोटिक लिमिटेड ये भी आपके ऋषिकेश में है। ड्रग्स कंपोजिट रिसर्च यूनिट ये आपके रानीखेत में है और इंडियन मेडिसिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड ये आपके मोहान अल्मोड़ा में है। ठीक है, ज्यादातर आपको वो इन दो में कंफ्यूजन करता है, तो जहां पर आपको ड्रग्स दिखेगा वहां से आप देहरादून जोड़ दीजिए तो ऋषिकेश पहुंच जाएंगे, और जहां पर मेडिसिन दिखेगा इसे मोहान के साथ जोड़ दीजिए, अल्मोड़ा आप पहुंच जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान आपके रुड़की में है। इसकी स्थापना 1947 में होती है और इसे 1953 में संस्थान का दर्जा दिया गया था। तो आपको ऑप्शन के आधार पर टिक करना है, स्थापना पूछेगा 47 आप बताएंगे, संस्थान पूछेगा 53 आप बताएंगे। राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान ये भी आपके रुड़की में है। इसकी स्थापना, जो ये राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान है, इसकी स्थापना 1979 में हुई थी। स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग रिसर्च सेंटर ये कहां पर है? तो ये आपके रुड़की में है और इसकी स्थापना 1965 में हुई थी। ठीक है, सिंचाई अनुसंधान संस्थान की बात करें तो ये आपके रुड़की में है। इसकी स्थापना 1928 में हुई थी और इसे संस्थान का दर्जा 1949 में दिया गया था। ठीक है, तो ये चारों इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से जो ये आपके दो हैं ये पेपर में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, कि इनकी लोकेशन कहाँ है, तो ये आपके रुड़की में है। नेक्स्ट है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम ये कहां पर है? तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान, ये भी पेपर में पूछा गया है। ये आपके देहरादून में है और इसे 2003 में बनाया गया था। Wadia institute of Himalayan geology ये कहां पर है? तो वाडिया इंस्टीट्यूट का संबंध किससे है? तो भूविज्ञान से इसका संबंध है और ये पेपर में पूछा गया है। वाडिया इंस्टीट्यूट आपके देहरादून में है। इसकी स्थापना 1968 में हुई थी। ठीक है, अगर आपसे पूछेगा वाडिया इंस्टीट्यूट की स्थापना कब हुई, आप बताएंगे 1968। 1968 में इसे दिल्ली में स्थापित किया गया था। ठीक है, वर्तमान में यह देहरादून में है। तो क्वेश्चन बनता है देहरादून कब लाए? देहरादून इसे 1976 में लाया गया था। ठीक है, भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद कहां पर है? तो ये आपके देहरादून में स्थित है। Indian Institute of Drilling Technology ये कहां पर है? तो Indian Institute of Drilling Technology ये भी आपके देहरादून में स्थित है। Oil and Natural Gas Corporation ये कहां पर है? तो Oil and Natural Gas Corporation, ठीक है, ONGC की बात हो रही है, ये आपके देहरादून में है और इसकी स्थापना 1956 में करी गई थी। नेक्स्ट है Institute Research and Development Establishment, जिसे शॉर्ट में IRDE के नाम से जानते हैं, ये कहां पर है? तो ये आपके देहरादून में है। और ये जो Institute Instrument Research and Development Establishment है, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट करना, तो ये आपके देहरादून में है, DRDO के अंतर्गत ये काम करता है, ठीक है, DRDO की एक लैब है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय दृष्टि दिव्यांगजन सशक्तिकरण संस्थान, ये कहाँ है? तो ये आपके देहरादून में है। जो आपका देहरादून के अंदर है राष्ट्रीय दृष्टि बाधित संस्थान, उसके साथ आपको इसे याद रखना है, जिसे 1943 में स्थापित किया गया था, ठीक है। चलिए, क्षेत्रीय अभिलेखागार का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो क्षेत्रीय अभिलेखागार ये बना था आपके 1980 में, ठीक है, ये आपके देहरादून में है। 1980 में इसकी स्थापना होती है क्षेत्रीय अभिलेखागार के रूप में, लेकिन 2003 में ये जो क्षेत्रीय अभिलेखागार है इसे उच्चकृत कर राजकीय अभिलेखागार का दर्जा दे दिया जाता है। तो क्वेश्चन बन सकता है कब इसे दर्जा दिया गया? 2003 में स्थापित किया गया, 1980 में। है कहां पर? देहरादून में। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग देहरादून में स्थित है, इसे भी आपको याद रखना है, देहरादून में यह 2003 से स्थापित है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकादमी कहां स्थित है? तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकादमी ये भी आपके देहरादून में है, ठीक है। इस वन अकेडमी की स्थापना 1938 में होती है, 1987 में इसे इंदिरा गांधी का नाम दिया गया था, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखना है, क्वेश्चन बन सकता है अगर ऑप्शन में 38 आपको ना मिले, क्योंकि इसकी शुरुआती स्थापना कब हुई है? 1938 में। अगर ये नहीं मिलता है ऑप्शन में तो आप 87 को याद रखेंगे जब इसे इंदिरा गांधी का नाम दिया गया था। Indian Institute of Remote Sensing, जिसे IIRS के नाम से हम जानते हैं शॉर्ट में, हिंदी में बात करें तो भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान, पेपर में पूछा गया है, ये आपके देहरादून में है और इसकी स्थापना 1966 में करी गई थी, ठीक है। उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद, जिसे यूकास्ट के नाम से जानते हैं, ये आपके देहरादून में है। और उत्तराखंड अंतरिक्ष उपयोग केंद्र, जिसे यूसेक के नाम से जानते हैं, ये भी आपके देहरादून में स्थित है।
यूसेक के बारे में कई बार पेपर में पूछा गया है, कमेंट बॉक्स में आपने बताना है कि यूसेक की स्थापना कब हुई थी। ठीक है, जो उत्तराखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है यूसेक, इसकी स्थापना देहरादून में कब हुई, आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। और एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ये तो उत्तराखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है, अगर आपसे सिर्फ इतना पूछ ले भारत के अंदर जो सेक है स्पेस एप्लीकेशन सेंटर ये कहां पर है, तो ये आपके अहमदाबाद में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है Himalayan action and research centre, ये कहां पर है? तो Himalayan action and research centre ये भी आपके देहरादून में है, 1988 में स्थापित किया गया था। ये हमने कुछ प्रमुख जो औद्योगिक इकाइयां हैं इनके बारे में बात करी। अब बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट जो अकेडमियां हैं और संस्थान हैं इनके बारे में। सबसे पहले आती है भारतीय सैन्य अकादमी। जो भारतीय सैन्य अकादमी है ये देहरादून में है और इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1932 करना इसे, ठीक है, 31 नहीं होगा, 1932 को इसकी स्थापना होती है। 10 अक्टूबर को इसका औपचारिक गठन होता है, औपचारिक तौर पर इसका उद्घाटन होता है, लेकिन जो पहला रेफरेंस आपको देना है वो 1 अक्टूबर को देना है। इसकी स्थापना किसने करी थी? जो देहरादून में है हमारा IMA, ठीक है, भारतीय सैन्य अकादमी, इसकी स्थापना फिलिप चेटवुड बर्ड के द्वारा करी गई थी, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकेडमी कहाँ स्थित है? तो लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी, जिसे लबसना के नाम से जाना जाता है, ये आपके मसूरी में स्थित है। इसकी स्थापना 1 सितंबर 1959 को करी गई थी। ठीक है, स्थापना कब हुई थी? 1 सितंबर 1959। इसके आगे लाल बहादुर शास्त्री जी का नाम कब जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया 1972 में। एक आपको ये याद रखना है, ठीक है। और इसमें जो ये प्रशासनिक शब्द है ये कब जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया 1973 में। दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। जब इसके आगे लाल बहादुर शास्त्री का नाम जोड़ा गया तो इसका नाम हुआ लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय अकेडमी। बाद में अगले ही साल 1973 में इसके साथ ये प्रशासनिक शब्द जोड़ दिया गया। दोनों याद रखेंगे, पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट है नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कहाँ स्थित है? बहुत बार हम इस क्वेश्चन को कवर कर चुके हैं। जो आपका नेहरू पर्वतारोहण संस्थान है ये आपके उत्तरकाशी में है। 14 नवंबर 1965 को ये स्थापित हुआ था। उत्तराखंड प्रशासनिक प्रशिक्षण अकेडमी कहां पर है? तो उत्तराखंड की जो प्रशासनिक अकेडमी है ये आपके नैनीताल में स्थित है और इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। जो उत्तराखंड की प्रशासनिक प्रशिक्षण एकेडमी है ये RS टोलिया के नाम पर है, जिसे देश की है लाल बहादुर शास्त्री के नाम पर, उत्तराखंड की RS टोलिया के नाम पर है।
नेक्स्ट है उत्तराखंड न्यायिक एवं विधिक अकेडमी कहाँ है? तो उत्तराखंड न्यायिक एवं विधिक अकादमी ये आपके नैनीताल के भवाली में स्थित है और इसकी स्थापना सन 2004 में करी गई थी। तो इसकी आपको वर्ष भी याद रखना है, वर्ष भी आपसे पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्थवाल हिंदी अकेडमी कहाँ पर है? तो डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्थवाल हिंदी अकेडमी ये आपके देहरादून में स्थित है। इसकी स्थापना सन 2009 में करी गई थी और 2011 में इसके आगे पीताम्बर दत्त बर्थवाल का नाम जोड़ा गया था। एक आपको ये याद रखना है। कहीं कहीं पर इसकी स्थापना 2010 दी गई है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन के आधार पर आपको टिक करना है, ठीक है। दोनों पेपर में पूछे जा रखे हैं। नेक्स्ट है उत्तराखंड भाषा संस्थान ये कहाँ है? तो उत्तराखंड भाषा संस्थान ये आपके देहरादून में है, 2010 में इसकी स्थापना करी गई थी, ठीक है। अब बात करते हैं जो हमारी हिंदी की सीरीज है। देखिए पहले जैसे मैंने आपको कहा कि हिंदी की आपकी एक मास्टर वीडियो आएगी जिसमें आपका जो पूरा रिवीजन है वो बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा, लेकिन क्योंकि अब आपकी ज़्यादा मांग यहाँ पर आ रही है हिंदी की सीरीज़ को लेकर के, हिंदी की एक मिनी सीरीज़ को यहाँ पे शुरू करेंगे जो आपके टॉपिक वाइज MCQs के ऊपर बेस्ड होगी, जिसमें आपके जितने भी हिंदी के टॉपिक्स हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, चाहे वो हिंदी भाषा का विकास है, चाहे वो हिंदी साहित्य का इतिहास है, चाहे वो आपका जो वर्ड आपकी वोकैबुलरी है, जहां पर आपके पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये सारे होते हैं, उनके ऊपर अब एक मिनी सीरीज होगी जिसमें हम MCQs के रूप में सभी टॉपिक्स को यहाँ पे कवर करेंगे। इसमें आपका व्याकरण भी होगा, आपका जो साहित्य वाला पोर्शन है वो भी होगा, पत्रकारिता भी होगा, और इसके अलावा जो आपका जनसंचार वाला है उसके भी आपको वीडियोस MCQ के रूप में देखने को मिलेंगे। तो कोशिश करेंगे इसी हफ्ते से, जो अगला हफ्ता कल से शुरू होगा उसमें उसको हम शुरू कर दें। और उसके बाद जो मास्टर वीडियो आएगा उसमें आपका जो पूरा हिंदी वाला पोर्शन है उसका हम इस तरीके से रिवीजन करेंगे कि आपने जितनी भी चीज़ें यहाँ पे कवर करेंगे, आप जो ये सीरीज़ हम शुरू करने जा रहे हैं आपका सारा रिवीजन एक साथ वहाँ पर हो जाएगा। तो हिंदी की सीरीज़ के लिए भी आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। इस हफ्ते से जो कल से शुरू हो रहा है उसमें आपकी हिंदी की एक MCQ series जो कि टॉपिक वाइज होगी, जिसमें हम सभी टॉपिक्स को वहां पे MCQ के रूप में पूरे कॉन्सेप्ट के साथ और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है राजीव गांधी साहसिक खेल अकेडमी कहां पर है? तो राजीव गांधी साहसिक खेल अकादमी ये आपकी टिहरी में है और इसकी स्थापना 2014 में हुई थी। अन्य प्रमुख संस्थानों की बात करें तो यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जो प्रीवियस ईयर के हैं।
पहला है उत्तराखंड ग्राम्य विकास संस्थान, पूछा गया है, ये आपके रुद्रपुर में है। ग्रामीण और कृषि विकास समिति जिसके बारे में मैंने ऊपर बात करी, ये भी पूछा गया है, ये आपके हल्द्वानी में है, 1995 में इसकी स्थापना हुई थी। लघु उद्योग सेवा संस्थान कहाँ पर है? तो राज्य के अंदर लघु उद्योग सेवा संस्थान आपके हल्द्वानी में स्थित है। वानिकी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये आपके हल्द्वानी में स्थित है। ठीक है। जीबी पंत राजकीय संग्रहालय ये कहाँ पर है? तो गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय आपके अल्मोड़ा में स्थित है और इसकी स्थापना 1979 में हुई थी। राज्य का सबसे पुराना संग्रहालय कौन सा है? तो उत्तराखंड का सबसे पुराना संग्रहालय देहरादून वन संग्रहालय को माना जाता है, जो कि 1914 में बना था। लोक संस्कृति संग्रहालय ये कहाँ पर है? तो राज्य के अंदर लोक संस्कृति संग्रहालय भीमताल में है। इसकी स्थापना 1983 में यशोधर मठपाल के द्वारा करी गई थी। ये भी बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, एग्जैक्ट लोकेशन इसका भीमताल के खुटानी में स्थित है। नेक्स्ट है हिमालय पुरातत्व एवं निरवंशीय संग्रहालय ये कहाँ पर है? तो हिमालय पुरातत्व एवं निरवंशीय संग्रहालय ये आपके श्रीनगर में है और इसकी स्थापना 1980 में करी गई थी। ठीक है, जो हमारी ये वीडियोस हैं इसमें मैं आपको जो पूरा एक टॉपिक है उससे रिलेटेड सारे फैक्ट यहाँ पे बताने का प्रयास करता हूँ, तो इनको आप लिखते हुए ज़रूर चलें, आपको डेफिनेटली एग्जाम में इसका फ़ायदा होगा। साथ में जो एक्स्ट्रा फैक्ट हम यहाँ पे कवर करते हैं, चाहे वो हम बीएस नेगी की जो जीके वाली बुक है उसमें हो, चाहे बीएस नेगी उत्तराखंड वाली सीरीज़ में हो, चाहे उत्तराखंड जिला वाली सीरीज़ में हो, सभी में हम एक्स्ट्रा फैक्ट को देखते हैं, तो उनके नोट्स आपको करते चलने हैं। नेक्स्ट है हमारा वन्य जीव प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? तो वन्य जीव प्रशिक्षण केंद्र ये आपके पौड़ी गढ़वाल में है, कालागढ़ में स्थित है। भारत खंडे संगीत महाविद्यालय कहाँ पर है? तो भारत खंडे संगीत महाविद्यालय ये आपके देहरादून में है और इस महाविद्यालय के अंतर्गत राज्य के अंदर 3 परिसर इसके बनाए गए हैं। एक परिसर इसका देहरादून में है जो मुख्य है, दूसरा परिसर इसके अल्मोड़ा में है और तीसरा परिसर इसका पौड़ी में है। ठीक है, टरार अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो ये पेपर में पूछा गया है, ये आपके भीमताल में स्थित है। ठीक है, टरार अनुसंधान संस्थान। भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? तो भारतीय पशु चिकित्सा का मक्का इसको बोला जाता है, ये आपके नैनीताल के मुक्तेश्वर में है। इसकी स्थापना 1893 में एल्फ्रेड लिंगार्ड के प्रयासों से हुई थी। ठीक है, याद रखेंगे, पूछा जाता है।
नेक्स्ट है जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान, ये कहाँ पर है? तो जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान ये आपके गोपेश्वर में स्थित है। High altitude plant physiology research centre ये कहाँ पर है? तो ये आपके श्रीनगर में स्थित है। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला ये कहाँ है? तो ये आपके अल्मोड़ा में है। इसकी स्थापना बोसी सेन के द्वारा करी गई थी, ठीक है। किसने इसकी स्थापना करी थी? बोसी सेन ने। कब करी थी? ये जो विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला है इसकी स्थापना बोसी सेन ने 1924 में कोलकाता के अंदर करी थी। वर्तमान में ये अल्मोड़ा में है। इसे अल्मोड़ा कब लाया गया? तो 1936 में इसे अल्मोड़ा लाया गया। दोनों याद रखने हैं, एक पेपर में आपसे दोनों प्रश्न पूछे गए थे। पहला ये कहाँ है और इसकी स्थापना किसने करी थी, ये एक ही पेपर में आपसे पूछे गए थे, ठीक है। आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान जिसे एरिस के नाम से जानते हैं, ये कहाँ है? तो ये आपके नैनीताल में है। इसकी स्थापना अगर हम बात करें तो ये जो आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान है ये आपके 1954 में स्थापित हुआ, वाराणसी में इसकी स्थापना करी गई थी। वर्तमान में ये नैनीताल में है, नैनीताल के मनोरा पहाड़ी पर ये स्थित है, ठीक है। यहां तक इसे कब लाया गया? तो देखिए 1954 में इसकी स्थापना वाराणसी में होती है, ठीक है। 1955 में इसे नैनीताल लाया जाता है, लेकिन मनोरा पहाड़ी पर नहीं लाते 1955 में। 1955 में इसे शेर का डांडा जो पहाड़ी है वहां पर स्थापित किया जाता है और 1961 में इसे अपनी वर्तमान जगह मनोरा पहाड़ी पर स्थापित कर दिया जाता है, ठीक है। रक्षा कृषि शोध संस्थान ये कहां पर है? तो रक्षा कृषि शोध संस्थान आपके अल्मोड़ा में है और ये भी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अब यहाँ पे प्रमुख शिक्षण संस्थानों की बात करेंगे। ऊपर हमने संस्था, एकेडमी उनके बारे में बात करी, अब शिक्षण संस्थानों के बारे में बात करेंगे। उच्च शिक्षा निदेशालय ये कहाँ पर है? बहुत बार पेपर में पूछा गया है। उच्च शिक्षा निदेशालय हल्द्वानी में स्थित है और प्राविधिक शिक्षा निदेशालय पूछेगा तो ये आपके श्रीनगर में स्थित है। नेक्स्ट है जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ है? तो जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ये आपके पंत नगर में है। इसकी स्थापना 17 नवंबर 1960 में करी गई थी, ठीक है। जो ये पहला कृषि विश्वविद्यालय है देश का, इसे 1960 में स्थापित किया गया था। 1972 में इसका नाम गोविंद बल्लभ पंत के नाम पर रख दिया गया था। तो स्थापना पूछेगा 1960, जीबी पंत का नाम कब मिला? 1972, ठीक है।
गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय कहाँ है? आप सभी जानते हैं ये हरिद्वार में है। 1902 में हरिद्वार में स्वामी श्रद्धानंद इसकी स्थापना करते हैं। 1962 में गुरुकुल कांगड़ी को यहाँ पर डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया था और इसने सन 2002 में अपने 100 वर्ष पूरे किए। नेक्स्ट है हेमवती नंदन बहुगुणा केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ है? तो हेमवती नंदन बहुगुणा केंद्रीय विश्वविद्यालय ये आपके श्रीनगर में स्थित है। इसकी स्थापना 1973 में होती है, तब इसका नाम था गढ़वाल विश्वविद्यालय, ठीक है। 1989 में इसके नाम के साथ हेमवती नंदन बहुगुणा का नाम जोड़ दिया जाता है और नाम हो जाता है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय, ठीक है। इसके 20 साल बाद 2009 में 15 जनवरी को इसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया जाता है और नाम हो जाता है HNB केंद्रीय विश्वविद्यालय, ठीक है। तो स्थापना 73, HNB का नाम 89, केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा 2009, ठीक है। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? सभी जानते हैं ये आपके देहरादून में है, ठीक है। FRI की हम बात कर रहे हैं। FRI की स्थापना 1906 में होती है, 2006 में ये अपने 100 वर्ष पूरे कर लेता है, ठीक है। तो ये पेपर में पूछा जा चुका है कि इसने अपने 100 वर्ष कब पूरे किए, तो आप वो तभी बता पाएंगे जब आपको उसकी स्थापना पता होगी। 1906 में स्थापित हुआ और 1991 में FRI को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी IIT की बात हो रही है, तो उत्तराखंड का IIT कहां पर है? सभी जानते हैं रुड़की में स्थित है, ठीक है। इसकी स्थापना की अगर हम बात करते हैं तो इसका एक इतिहास है। IIT के रूप में इसे दर्जा 2001 में दिया गया था, ठीक है। इसे आपको याद रखना है, 21 सितंबर 2001 को इसे IIT का दर्जा दिया गया था। ये भारत का 7वां IIT बना था, ठीक है। 2002 वाला गलत है, ये 2001 में बना था। कहीं कहीं पर 2 भी दिया है, वो गलत है, ठीक है, आपको एक याद रखना है। अगर हम इसके इतिहास की बात करते हैं, इसकी स्थापना जो होती है ये 1847 में इसकी स्थापना होती है, आज़ादी से 100 साल पहले। इसका नाम था रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज। ये एशिया का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज था। 1854 में इसका नाम बदल दिया जाता है और 1854 में इसका नाम Thomson college of civil engineering कर दिया जाता है, यानी थॉमसन के नाम पर इसका नाम रख दिया जाता है। इसके बाद भारत आज़ाद हो जाता है 1947 में, तो 1949 में इसे विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया जाता है और रुड़की विश्वविद्यालय इसका नाम हो जाता है 1949 में। 1960 में रुड़की विश्वविद्यालय के अंदर भूकंप इंजीनियरिंग विभाग स्थापित किया जाता है।
1995 में इसी विश्वविद्यालय के अंदर जल संसाधन विकास प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना होती है और 21 सितंबर 2001 में इसे देश का 7वां IIT बना दिया जाता है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ है? तो ये आपके हरिद्वार में है। 2002 में इसे स्थापित किया गया था। पेट्रोलियम एवं ऊर्जा विश्वविद्यालय ये कहाँ पर है? तो ये भी आपके देहरादून में है। 2003 में ये बना था। Institute of financial analysis of Indian university यानी इक्विफाई की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। ये आपके देहरादून के सेलाकुई में है और 2003 में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय ये कहाँ पर है? तो उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय ये आपके देहरादून में है और इसे 2005 में स्थापित किया गया था, ठीक है। उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय ये कहाँ पर है? देखिए ऊपर हमने बात करी देव संस्कृति विश्वविद्यालय की, वो 2003 में आपका बना था, ठीक है, 2002 में बना था हरिद्वार में। यह है उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय, ये आपके हरिद्वार में है और इसकी स्थापना 2005 में हुई थी। एक और आती है उत्तराखंड संस्कृत अकेडमी, वो पूछेगा तो वो 2003 में बनी थी, ठीक है। तो देव संस्कृति विश्वविद्यालय 2002, उत्तराखंड संस्कृत अकेडमी 2003, उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय 2005, ये सब आपके हरिद्वार में है, ठीक है। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय ये कहां पर है? तो उत्तराखंड की जो ओपन यूनिवर्सिटी है, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी, ये आपके हल्द्वानी में है और इसे 2005 में स्थापित किया गया था। पतंजलि योगपीठ ये आपके हरिद्वार में है, 2006 में इसे स्थापित किया गया था। हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट ये कहाँ है? तो ये आपके देहरादून के जॉली ग्रांट में है। इसकी स्थापना 1989 में होती है। 2007 में इसे डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा यहाँ पर दिया गया था। ग्राफिक एरा विश्वविद्यालय की बात करें तो ये आपके देहरादून में है। इसको लेकर भी 2 वर्ष आपको याद रखने हैं, 1993 और 2008। 1993 में स्थापना होती है, 2008 में इसे विश्वविद्यालय का दर्जा दिया जाता है, ठीक है, डीम्ड विश्वविद्यालय का। आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय ये आपके देहरादून में है और इसकी स्थापना 2009 में हुई थी, ठीक है। क्वेश्चन बनता है उत्तराखंड का आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय कहां पर है? ये आपके देहरादून में है 2009 से। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ये कहां पर है? तो एनआईटी की बात हो रही है, उत्तराखंड का एनआईटी आपके श्रीनगर में है, 2009 में इसे स्थापित किया गया था। भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम की बात हो रही है, ये आपके काशीपुर में है, 2011 में इसे बनाया गया था। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली उत्तराखंड औद्योगिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय ये कहां पर है? तो ये आपके भरसार में है, पौड़ी गढ़वाल में, और इसे 2011 में स्थापित किया गया था। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली राजकीय मेडिकल अगर आपसे पूछा जाएगा तो वो भी आपके श्रीनगर में है, ठीक है, पौड़ी गढ़वाल के अंदर, उसे 2008 में स्थापित किया गया था, ठीक है।
श्रीदेव सुमन उत्तराखंड विश्वविद्यालय ये कहाँ पर है? तो श्रीदेव सुमन उत्तराखंड विश्वविद्यालय ये आपके टिहरी के बादशाही थौल में स्थित है। यह जो कॉलेज है, यह जो विश्वविद्यालय है, पहले HNB का हिस्सा था। 2010 में जो ये टिहरी वाला परिसर था HNB का, इसको HNB से अलग कर दिया गया और इसका नाम दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर रख दिया गया 2010 में। 2012 में इसका नाम श्रीदेव सुमन जी के नाम पर रखा गया। तो दोनों याद करने हैं, पूछे जा सकते हैं। हिमालयन विश्वविद्यालय कहां पर है? तो हिमालयन विश्वविद्यालय आपके देहरादून में है, 2012 में ये बना था। हेमवती नंदन बहुगुणा चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय ये कहां पर है? तो ये आपके देहरादून में है, 2012 में ये बना था, ठीक है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की अगर हम बात करें यानी एम्स की बात करें तो ये आपके ऋषिकेश में है। 2014 में इसने काम करना शुरू किया था। बनना शुरू हुआ था 2004 से, बनकर पूरा हुआ 2012 में और काम शुरू हुआ 2014 में, ठीक है। नेक्स्ट है सुशीला तिवारी मेमोरियल हॉस्पिटल, ये कहां पर है? तो सुशीला तिवारी मेमोरियल हॉस्पिटल ये आपके हल्द्वानी में है। इसे 1997 में स्थापित किया गया था, ठीक है। 2004 में इसे मेडिकल कॉलेज का दर्जा दिया गया और 2010 में इसे राजकीय मेडिकल कॉलेज का दर्जा दे दिया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष जो आपको याद रखने हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा उत्तराखंड विंसर ईयरबुक सीरीज का आज हमने भाग 16 यहाँ पे कवर किया। उम्मीद करता हूँ आज के वीडियो से भी आपको काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न यहाँ पर देखने को मिले होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अदर वीडियोस को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताएं। और साथ ही जैसा हमने शुरू में बात करी, जो आपकी हिंदी की एक सीरीज़ है टॉपिक वाइज MCQ की सीरीज़, वो आपके हफ्ते से शुरू यहाँ पर होने जा रही है। Thank you friends.